Business studies की बुक के चैप्टर फोर प्लानिंग को। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि प्लानिंग का मतलब क्या होता है। तो प्लानिंग का मतलब है thinking in advance what is to be done, when it is to be done, how it is to be done and by whom it should be done. इसका मतलब है कि प्लानिंग में हम ये पहले से ही सोच के रखते हैं कि आगे हमें क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है और उस चीज को कौन करेगा। एक तरीके से हम प्लान करते हैं कि हमें आगे क्या करना है और उसे ही हम प्लानिंग कहते हैं। और ये एक तरह से हमारी प्रेजेंट सिचुएशन और हमारी फ्यूचर सिचुएशन जिस पर हम पहुंचना चाहते हैं उन दोनों के बीच में एक ब्रिज की तरह काम करता है, जिससे हम अपनी फ्यूचर पोजीशन पे जहां हम पहुंचना चाहते हैं वहां पर पहुंच सकते हैं। साथ ही में अपने ऑब्जेक्टिव्स को डिसाइड करने के साथ-साथ हम टाइम का भी ध्यान रखते हैं कि हमें किस चीज़ को कब तक अचीव करना है। तो अब हम डिस्कस करते हैं प्लानिंग के कुछ फीचर्स को। तो इसका सबसे पहला फीचर है प्लानिंग कंट्रीब्यूट्स टू ऑब्जेक्टिव्स। इसका मतलब है कि जो प्लानिंग होती है वो हमेशा ऑब्जेक्टिव्स को डिसाइड करने से स्टार्ट होती है, क्योंकि अगर कोई ऑब्जेक्टिव ही नहीं होगा तो हम प्लान किस चीज को अचीव करने के लिए बनाएंगे। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव को डिसाइड किया जाता है और एक बार जब ऑब्जेक्टिव डिसाइड हो जाता है तो उसके बाद प्लानिंग में हम डिसाइड करते हैं कि हमें किस मेथड से, किस प्रोसीजर से या क्या स्टेप्स को यूज करके उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है। इसका सेकेंड फीचर है planning is primary function of management. इसका मतलब है जो प्लानिंग होती है वो मैनेजर्स के लिए सबसे पहला फंक्शन होती है या सबसे पहली वो चीज होती है जो मैनेजर्स करते हैं, क्योंकि जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि प्लानिंग में सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव्स को डिसाइड करते हैं और जब तक ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड नहीं किए जाते हैं तब तक आगे का कोई भी काम नहीं किया जा सकता है, क्योंकि सारी जो चीजें होती है एक ऑर्गेनाइजेशन में वो ऑब्जेक्टिव्स पर ही डिपेंडेड होती है। तो इसीलिए मैनेजर्स को सबसे पहले प्लानिंग करनी पड़ती है, तो इसीलिए वो प्राइमरी फंक्शन है मैनेजमेंट का। इसका जो थर्ड फीचर है वो है परवेसिव। परवेसिव का मतलब होता है कि प्लानिंग जो है वो मैनेजमेंट के हर लेवल पर ज़रूरी होती है। प्लानिंग कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो सिर्फ टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट he perform करते हैं, पर जो प्लानिंग होती है वो हर लेवल के मैनेजर्स परफॉर्म करते हैं। जैसे कि जो कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उन्हें टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट में प्लान किया जाता है, फिर उसके बाद जो डिपार्टमेंटल मैनेजर्स या मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट होते हैं वो अपने डिपार्टमेंट्स के लिए कुछ प्लान्स बनाते हैं, और उसके बाद जो लोअर लेवल ऑफ मैनेजर्स होते हैं वो भी प्लान्स बनाते हैं कि उन्हें वर्कर्स को कैसे मैनेज करना है, और इस तरीके से जो प्लानिंग होती है वो हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पर प्रेजेंट होती है। इसके बाद जो फोर्थ फीचर है प्लानिंग का वो है प्लानिंग is futuristic या फॉरवर्ड लुकिंग, क्योंकि जो भी हम प्लान्स बनाते हैं वो आने वाले टाइम के लिए होते हैं कि हमें आने वाले टाइम में कौन से ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने हैं, किसी काम को कैसे करना है। तो इसीलिए जो प्लानिंग होती है वो फ्यूचरिस्टिक होती है या फिर इसमें हम फ्यूचर के बारे में डिसीजंस लेते हैं, और प्लानिंग कभी भी पास्ट के बारे में नहीं की जाती है। और जो भी मैनेजर्स प्लान करते हैं वो प्रिडिक्शंस और अजम्पशंस पर बेस्ड होता है फ्यूचर के लिए, क्योंकि फ्यूचर में जो होगा वो किसी को भी नहीं पता है। और ये जो भी प्रिडिक्शंस और अजम्पशंस मैनेजर्स लेते हैं वो हमेशा अपने पास्ट एक्सपीरियंस पर लेते हैं फ्यूचर के लिए। तो इसीलिए प्लानिंग को फ्यूचरिस्टिक या फॉरवर्ड लुकिंग कहा गया है।
इसका जो फिफ्थ फीचर है, वो है प्लानिंग is continuous. इसका मतलब है कि जो प्लानिंग का प्रोसेस है, वो कभी भी खत्म नहीं होता है, वो हमेशा चलता रहता है, वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि जो मैनेजर्स होते हैं वो सिर्फ एक बार प्लान बनाकर उसे छोड़ देते हैं, पर एक बार जब वो प्लान बनाते हैं तो उसके बाद भी उन्हें देखना पड़ता है कि वो अपने प्लान के हिसाब से चल रहे हैं या नहीं। अगर कुछ एनवायरनमेंट में चेंजेस आ रहे हैं तो उन्हें फिर से प्लानिंग करनी पड़ती है अपने प्लान को और बेटर बनाने के लिए। और क्योंकि इतने सारे एनवायरमेंटल चेंजेस आते रहते हैं तो एक बार प्लान बनाने के बाद भी जो प्लानर्स होते हैं उन्हें बार बार अपने प्लान में चेंजेस लाने पड़ते हैं। और इसी तरीके से जो प्लानिंग है वो कंटिन्यूसली हमेशा चलती ही रहती है। इसके बाद जो सिक्स फीचर है प्लानिंग का वो है planning involves decision making. Planning function में हम डिफरेंट अल्टरनेटिव्स में से चूज करते हैं सबसे बेस्ट अल्टरनेटिव। इसीलिए जो प्लानिंग होती है उसमें डिसीजन मेकिंग इन्वॉल्व होती है, क्योंकि अगर अल्टरनेटिव्स ही अवेलेबल नहीं होंगे या हमारे पास कोई और ऑप्शन ही नहीं होगा तो फिर हमें प्लान करने की जरूरत ही नहीं होगी, हमें सिर्फ उसी ऑप्शन को फॉलो करना होगा। पर क्योंकि हमारे पास बहुत सारे अल्टरनेटिव्स होते हैं कि हमें क्या प्रोड्यूस करना चाहिए, कैसे प्रोड्यूस करना चाहिए, इसी के कारण हम प्लान करते हैं कि हमें किस चीज को कैसे करना है और फिर उस प्लानिंग में ही हम डिसाइड करते हैं कि हमें कौन सा अल्टरनेटिव चूज करना है। इसीलिए जो प्लानिंग है उसमें हमेशा डिसीजन मेकिंग इन्वॉल्व होता है। इसके बाद जो सेवेंथ फीचर है प्लानिंग का वो है planning is a mental exercise. Planning को मेंटल एक्सरसाइज इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें हमें काफी ज्यादा सोचना पड़ता है, काफी सारे अजम्पशंस लेने पड़ते हैं, काफी सारे प्रिडिक्शंस करने पड़ते हैं फ्यूचर के बारे में, अपने एनवायरमेंटल चेंजेस को ध्यान में रखना पड़ता है, जिसमें काफी इंटेलिजेंस लगती है और काफी सोचने की जरूरत पड़ती है। साथ ही में प्लानिंग में हम काफी सारे अल्टरनेटिव्स में से सबसे बेस्ट अल्टरनेटिव को चूज करते हैं, तो उसमें भी हमें काफ़ी ज़्यादा सोचना पड़ता है कि कौन सा अल्टरनेटिव सबसे बेस्ट है और सूटेबल है उनकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। इसीलिए प्लानिंग को एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस कहा गया है या फिर एक मेंटल एक्सरसाइज कहा गया है। तो ये थे प्लानिंग के कुछ फीचर्स। अब हम डिस्कस करते हैं प्लानिंग के Importance को। तो इसका सबसे पहला Importance है प्लानिंग प्रोवाइड्स डायरेक्शन, क्योंकि प्लानिंग में हम डिस्कस करते हैं कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, तो इससे जो एम्प्लॉयज होते हैं उनको एक डायरेक्शन मिलता है कि आगे उन्हें क्या करना है और कैसे करना है। क्योंकि प्लान में हम पहले ही बता देते हैं कि हमें क्या ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करना है, उन्हें कैसे पूरा करना है, तो जो एम्प्लॉयज होते हैं वो अपना काम उस प्लान के हिसाब से कर सकते हैं और एक तरीके से उन्हें एक डायरेक्शन मिल जाता है कि उन्हें कैसे काम को पूरा करना है। इसका जो सेकंड Importance है वो है planning reduces the risk of uncertainties, क्योंकि प्लानिंग में हम काफी सारे अजम्पशंस लेते हैं और काफी सारे प्रेडिक्शंस करते हैं कि क्या-क्या पॉसिबिलिटीज या क्या-क्या रिस्क हमें उठाने पड़ सकते हैं फ्यूचर में अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे और अपने एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए। तो अगर हम एक अच्छे से प्लान को बनाते हैं तो हम काफी सारी अनसर्टेनिटीज या जो भी रिस्क एकदम से अराइज होती है एक ऑर्गेनाइजेशन में उसको इजीली टैकल कर सकते हैं या इजीली उनको ओवरकम कर सकते हैं, क्योंकि हमेशा हम प्लान में अनएक्सपेक्टेड रिस्क को इन्वॉल्व करते हैं या फिर अलग-अलग प्लान्स बनाते हैं कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो आगे हमें क्या करना है। और साथ ही में कुछ रिसोर्सेज को भी अलग से रखा जाता है प्लानिंग के अंदर कि अगर कुछ अनसर्टेनिटीज आती हैं तो हम उनका यूज़ करके आराम से उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। प्लानिंग का जो थर्ड Importance है वो है planning reduces overlapping and wasteful activities क्योंकि प्लान में हम सारे डिपार्टमेंट्स जो एक ऑर्गेनाइजेशन में होते हैं, उन सबकी रिक्वायरमेंट्स का ध्यान रखते हैं और प्लान को उसके हिसाब से बनाते हैं और जो प्लानिंग होती है, उससे कोऑर्डिनेशन डेवलप होता है इन अलग अलग डिपार्टमेंट्स के बीच में, क्योंकि उन सबको पता होता है कि उन्हें क्या करना है, जिससे हम ओवरलैपिंग ऑफ़ वर्क को अवॉइड कर सकते हैं। साथ ही में प्लानिंग में हम डिसाइड कर लेते हैं कि किस मैनेजर या किस एम्प्लॉय को क्या करना है तो इससे जो भी एम्प्लॉयज़ या मैनेजर्स होते हैं, उन्हें क्लियर रहता है कि उन्हें क्या काम करना है और उससे वो वेस्टफुल एक्टिविटीज़ को भी अवॉइड कर सकते हैं। इसके बाद जो फोर्थ Importance है प्लानिंग का, वो है प्लानिंग प्रमोट्स इनोवेटिव आइडियाज़ क्योंकि प्लानिंग में हम काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंस का यूज़ करते हैं तो इसीलिए काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि हमें कोई बेटर आइडियाज़ आ जाएँ किसी काम को करने के लिए या उनके लिए कुछ बेटर प्रोसीजर्स या मेथड्स मिल जाएँ। साथ ही में क्योंकि मैनेजर्स फ्यूचर कंडीशंस के बारे में भी सोचते हैं और अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाने के बारे में भी सोचते हैं और इस तरीके से अलग अलग चीज़ों के बारे में प्लान बनाते हैं तो इससे जो मैनेजर्स होते हैं वो भी इनोवेटिव और क्रिएटिव हो जाते हैं। इसके बाद जो फिफ्थ Importance है प्लानिंग का, वो है प्लानिंग फैसिलिटेट्स डिसीज़न मेकिंग क्योंकि प्लानिंग में हम पहले ही डिसाइड कर लेते हैं कि हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और हमें क्या क्या चीज़ें करनी है तो इससे जो मैनेजर्स होते हैं उनको बाद में डिसीजंस लेने में हेल्प मिलती है और इससे डिसीजंस को काफ़ी जल्दी जल्दी लिया जा सकता है। इसके बाद जो सिक्स्थ Importance है प्लानिंग का, वो है planning establishes standard for controlling तो कंट्रोलिंग का सबसे पहले तो मतलब होता है कि हमारे जो प्लान्ड आउटपुट यानी जिस आउटपुट के लिए हम प्लान करते हैं कि हमें कितना आउटपुट मिलना चाहिए और हमारा जो एक्चुअल आउटपुट होता है या हमें कितना आउटपुट मिला है, उनके बीच में कितना डिफरेंस है और उस डिफरेंस का रीजन क्या है और क्या हम कर सकते हैं इस डिफरेंस को अवॉइड करने के लिए। तो अगर हमें कंट्रोलिंग करनी है तो सबसे पहले तो हमें प्लान की ज़रूरत होगी, क्योंकि अगर हमारे पास प्लान्ड आउटपुट ही नहीं होगा तो हम एक्चुअल आउटपुट को कंपेयर किसके साथ करेंगे। तो इसीलिए प्लानिंग जो होता है वो एक स्टैंडर्ड डेवलप करता है कंट्रोलिंग के लिए। इसके बाद जो सेवेंथ Importance है प्लानिंग का, वो है focuses attention on objective of the company क्योंकि प्लानिंग में हम डिसाइड करते हैं कि हमारे ऑब्जेक्टिव्स, पॉलिसीज़ या प्रोसीजर्स क्या होंगे हमारी ऑर्गेनाइजेशन के, और जितनी भी चीज़ें डिसाइड होती है वो हमेशा हमारी कंपनी के मेन ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए ही प्लान की जाती है। तो अगर जो एम्प्लॉयज़ होंगे वो प्लान को फॉलो करेंगे तो क्योंकि प्लान हमेशा हमारे ऑब्जेक्टिव्स को ही पूरा करने के लिए बनाया जाता है तो इससे हमारा जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव होगा उसे हम आराम से अचीव कर, साथ ही में जो सारे एम्प्लॉयज़ हैं वो सभी एक ही डायरेक्शन में काम कर पाएँगे अगर वो उस प्लान को फॉलो करेंगे, जो है हमारे ऑर्गेनाइजेशनल गोल को अचीव करना। तो इसी के साथ खत्म होती है हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने प्लानिंग के मतलब को समझा, प्लानिंग के फीचर्स को पढ़ा और उसके बाद प्लानिंग के।